स्टेच्यू ओफ यूनिटी बनियू त्यार्थी आदिवासियो रुजगारी जमीन और बड़तर ना ममले विरोत करता आव्या छे सरकार दावो करे छे केहीं आसपास ना विश्तार नो विकास थव छे परंतु स्थानिक आदिवासियो नी फरियात छे के तेमनी जमीनो छिनवी लेवाई छे नानापी परिया गाम मा रहता शंभू भाई तडवीनु खेतर कादो मा फेरवाई गयू छे स्टेच्यू ओफ यूनिटी नी आसपास पाणी भड़ाई रहे अने अहीं बोटिंग थाई शके ते माटे वियर डेम बनावाम आवे छे जेनाली दे शंभू भाई नुखेतर डूब मा गयू छे आसपास ना 6-7 गामोनी आविस्थिती छे स्टेच्यू ओफ यूनिटी नोहतू बन्यू त्यार्थीच तेव चानास्तानी लारी चलावता हता सरदार्नी प्रतिमा बन्या बाद पन नवा परिसर्मा तेमनो व्योवसाई चालू जतो जोके एक दिवस अचानक परिसर्मा लारी गल्ला योग्य नथी लागता एउ कहीने तेने हठावी देवाया पोतानी रोजगारी जती रहवाना कारणे बन्य हवे घरे बैठा छे नर्मदाने काठे 182 मीटर उंची स्टेची ओफ यूनिटी गुजरातनू एवू परियेटन स्थड छे जेने एकज वर्षमा लाखो नी संख्यामा प्रवासियों ने आकर्शिया छे सरकारना दावा मुझब 11 महिनामा 26 लाख लोकोए स्टेची ओफ यूनिटी नी मुलाकात लिदी छे अने सरकारने 21 करोड रुप्यानी आवक थाई छे जोके केटलाग प्रवासी एवी फरियाग पढ करी रहा छे क्या विश्व कक्षानू परियेटन स्थड होवानो दावो भले करातो होई परन्तु अहीं योग्य वेवस्था न थी स्टेची ओफ यूनिटी ना लोकार पढना एक वर्ष बाद सहलाणियों मौज मानी रहा छे अने स्थानिक आदिवासियों ना चहरा पर दुख छे जोके सरकार नू कहवू छे के स्टेची ओफ यूनिटी बन्याबाद आदिवासियों ने रोजगारी मडी छे अने त्यमने जमिनों योग्ये वड़तर चुकवायों छे कर दो है कर दो कर दो झाल झाल